हलो दोस्तो वेलकम टो THEPLAIT To own business lab आज की लीडियो में इस होट पिलेट के बारे में पूरे डिटेल में जानकर इस देने वहला हूँ कि इस होट पिलेट को आप कहां पे किस तरीके से सितामाल कर सकती हो और इस होट पिलेट को आपको कहां से मिलेंगे तो देखिए कुछ लोगों ने मुझे कमेंट करके बताया था कि इस होट पिलेट के जरीए हम LED का जो SMD LED होता है इस SMD LED को हम निकल सकता हूं कि नहीं इसके ओपर एक वीडियो बनाएंगे तो देखिए अगर हम इस होट पिलेट की बात करें तो यह मार्केट में आपको और यह जो होट पिलेट है यह दो से तेन मिनिट के अंदर यानि कि एक से दो मिनिट के अंदर लगबग 400 डिग्री सेंटेग्रेट पे यह पहुँच जाती है इसका टेमपरेचर इसलिए आप इसके ओपर जो भी चीज रखोगे वो उस चीज को 400 डिग्री तक लेके तो अच्छे लिए आपको एक दिखाता हूं डेमो तो यहां पर मैंने रखा क्योंकि यह इसको मैंने पहले सहीं हीट करने के लिए बिठा के रखा हूं तो सबसे पहले आप देखिए इसके लिए आपको एक टूजर की जोरोत होगी और एक कुछ इसको डाइबर से आपको टाच करके रखना होगा जैसे ही और इसके बाद आपको लगबग 30-40 सेकंद तरा आपको रखना होगा देखिया आप ही हीट हो चुका है तो आप क्या करेंगे आप जो भी LED को निकलना चाते हो बहुत आसानी से देख सकते हो निकल सकते हो सिर्फ इस SMD LED नहीं है आप यह ज इस रेजिस्टर को भी आप असानी से निकल सकते हो हर एक चीज को आप निकल सकते हो क्योंकि यह जो हमारे नीचे होट प्लेट रखा हुआ है इसका भी जो टेंपरेचर है यह 400 डिग्री प्लास है इसलिए इसके ओपर जो भी चीज आप रखोगे यह 30-40 सेकंद के अंदर आपके जो भी मैटेरियल इसके ओपर रखोगे उसको 400 डिग्री पर लेके जाएगा अगर हम इस LED स्ट्रीप की बात करें तो इसको भी निकलने के लिए आपको जोरत होगी 300-400 डिग्री सेंटिग्रेट तक तो इसको भी आप इसके ओपर रखके आप निकल सकते हो और मैं ज डिस्क्रेट्शन में मिल जाएंगे आप वहाँ पर जाके पर्चेस कर सकते हो और अभी आपको लगभग 500-600 रूपिस के अंदर ये मिल सकती है क्योंकि बैंगूर्ट पर क्या होता है कि उसका बहुत बारा सेल चलती है जो की वो ब्लैक फ्राइडे सेल और उस स्वेल सेल के आखिर तक देखने के लिए अगर आपके मन में कुछ सवाल है तो नीचे कमेंट करके बता सकती हो और इसके लाब आप मेरे से पर्सनली कॉंटेक्ट करना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रेप्शन में मेरा इंस्टाग्राम और फेस्बुक का लिंक दिया हुआ है वहाँ पर जाके आप मेरे से कॉंटेक्ट कर सकते हो थैंक्यू